दोस्तों हम लोगों ने MCQs उस वाले पार्ट में कर लिए थे, यहाँ पर न्यूज़ कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। जरा फोकस करते हैं, न्यूज़ पर फोकस करना, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट रिलेटेड हम लोग यहाँ पर ये कॉनकैफ कप पढ़ रहे थे, उसमें हम लोगों ने इस न्यूज़ को पढ़ लिया था, बट फिर दोबारा कवर कर लेते हैं, ठीक है। जो ये कॉनकैफ कप है, जो गोल्ड कप है, कॉनकाकैफ कप गोल्ड कप पढ़ लो, या C O N C S C A F cup है, गोल्ड कप है। ये जीता किसने था? यूनाइटेड स्टेट ने। किसको हराया था? मैक्सिको को हरा के जीता था। सिंपल है। फुटबॉल रिलेटेड हम लोगों ने संतोष ट्रॉफी देख ली, रोवर्स कप देख लिया, कलिंगा कप देख लिया, ओके, बंदोदकर ट्रॉफी देख ली, all are related to the football. And apart from guys एक और चीज ध्यान में रखनी है आप लोगों को, जैसे कि हम लोगों ने अभी देखा था कोपा अमेरिका, कभी कभी मेरे को ऐसा लगता है मतलब क्या चल रहा है, मतलब है। अब देखो चलो पेन दिक्कत दे रहा है। कमलप्रीत कौर रिलेटेड न्यूज कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है, जैसे तैसे न्यूज कंप्लीट कर लेते हैं। Kamalpreet Kaur finished sixth in women's discus throw competition in the Olympic Games in Tokyo. असल में क्यों मैंने न्यूज में रखा है ये डिस्कस थ्रो को लेकर, इनसे काफी उम्मीद थी बट नहीं मेडल आ पाया, वो एक अलग चीज है। ये सिक्स प्लेस पर रही थी। एग्जामिनर डेफिनेटली ये पूछेगा कि Kamalpreet Kaur is related to which sport, किस खेल से संबंधित है, तो ये डिस्कस थ्रो से संबंधित है। किससे मेरे भाई? डिस्कस थ्रो से, ओके, ये याद रखना आप लोग। चक्का फेंक बोलते हैं, जैसे भाला फेंक होता है, ठीक है, चक्का फेंक होता है, गोला फेंक होता है, गोला फेंक को शॉर्ट पुट बोलते हैं, जैवलिन थ्रो भाला फेंक हो गया, और डिस्कस थ्रो गया चक्का फेंक जिसको बोलते हैं। तो डिस्कस थ्रो इवेंट से इससे रिलेटेड है, स्पोर्ट्स कैटेगरी से रिलेटेड है ये कमलप्रीत कौर, और टोक्यो ओलंपिक्स में इनका सिक्स प्लेस पर ही रही थी, ओके। ये किस स्टेट से है? तो guys it is Punjab, okay, Punjab, ये नाम याद रख लेना। और जो वीमेंस टीम है, जो इंडियन वीमेंस टीम है हॉकी की, आपको पता है फाइनल में पहुंच चुकी है। कल का सीन था वो चक दे इंडिया वाला, सच में मेरे को सॉन्ग याद आ रहा था, मैंने कहा क्या शानदार उन्होंने गोल किया, एक जीरो से जीत गए ऑस्ट्रेलिया को हराकर। ऑस्ट्रेलिया को हराकर बहुत बड़ी बात है, ऑस्ट्रेलिया को हराना मेरे दोस्त, हिस्ट्री क्रिएट करिए, जीत हार आगे होगी वो देखी जाएगी, बट वो फाइनली गोल्ड मेडल हमारे लिए अब तो ले आए, ठीक है, यही हमारे लिए गोल्ड मेडल है कि उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया। और इंडियन टीम ने भी ग्रेट ब्रिटेन को हरा के सेमीफाइनल में एंट्री ले ली है। अब देखो सेमीफाइनल से अगर फाइनल पहुंच गए तो एक मेडल तो पक्का हो ही जाएगा, बट let's see क्या होता है मेरे भाई।
PhonePe announce UPI based auto pay functionality for mutual fund SIP investment. तो म्यूचुअल फंड एसआईपी इन्वेस्टमेंट के लिए भी अब यूपीआई के माध्यम से पे कर सकते हैं। और ऑटो पे फंक्शनैलिटी, देखो जहां पर भी ऑटो पे का मतलब होता है जहां रिकरिंग ट्रांजेक्शन हो रहा हो, रिकरिंग पेमेंट हो रहा हो, फोन पे मतलब जैसे आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल है, रिकरिंग है, ऑटो पे लगा दीजिए, हर महीने अपने आप ऑटोमेटिकली मेरे भाई डेबिट होता रहेगा। स्कूल फीस हो गई, ओके, यहां पर आपका क्या होगा, ऑटो पे लगा दीजिए, ऑटोमेटिक डिडक्ट होता रहेगा मंथली बेसिस। तो फोन पे ने क्या किया है कि जो म्यूचुअल फंड एसआईपी इन्वेस्टमेंट है, म्यूचुअल फंड एसआईपी इन्वेस्टमेंट, इसको लेके यूपीआई बेस्ड ऑटो पे फंक्शनैलिटी को लॉन्च किया है। यूपीआई बेस्ड ऑटो पे फंक्शनैलिटी को यहां पर लॉन्च किया गया है। ठीक है भाई, क्लियर है इतना? ठीक है भाई, ये हो क्या रहा है यार, स्लाइड क्यों नहीं चेंज हो रही? आपको दिख रही नहीं दिख रही स्लाइड यार, एक बार बताओ। तो स्लाइड तो चेक, ये क्या हो रहा है भाई? ए बाबू भाई, टेक्निकल टीम वाले सुन रहे हो तो भाई कोई आ जाओ, आसपास हुई हो कोई तो, सब रायता फैल गया, आ जाओ भाई मिलकर समेट लेंगे। अब देखो, अब स्लाइड दिख रही है, ये कमलप्रीत वाली न्यूज़ का स्क्रीनशॉट ले लो और ये फोन पे वाले का स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, ये तीन न्यूज़ पढ़ ली हम लोग। चौथी, Sri Lankan left arm seam bowling allrounder Isuru Udana announce his retirement from international cricket. तो इशुरु उदाना ये किस खेल से संबंधित है? ये दोस्त क्रिकेट से संबंधित है। ठीक है, क्रिकेट से संबंधित है और इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया और ये श्रीलंका से हैं। कहाँ से? श्रीलंका से। अब ध्यान से देखना, एग्जामिनर क्या चीज पूछेगा। एग्जामिनर पूछेगा इशुरु उदाना ने अभी रिटायरमेंट लिया है, वो क्रिकेटर थे और वह किस देश से थे? तो श्रीलंका से। या श्रीलंका के एक इशुरु उदाना ने, या यू आएगा इशुरु उदाना हैज रिटायर्ड, अभी वो किस स्पोर्ट से रिटायर हुए हैं? तो वो क्रिकेट से रिटायर हुए। Okay, next, Esteban Ocon, Esteban, Esteban Ocon, इन्होंने हंगरियन ग्रैंड प्री टाइटल अपने नाम किया है। और दोस्त देखो, अभी तक हम लोग लुइस हैमिल्टन का नाम देखते थे, मैक्स वर्स्टापेन का नाम देखते, सेबेस्टियन बैटल का नाम देखते थे, ठीक है, ये तीन नाम ज्यादा देखने को मिलते थे, तो उसमें भी मैक्स वर्स्टापेन इस साल टॉप पर रहे हैं और लुइस हैमिल्टन है। अब एक नाम और आ गया यहाँ पर, एस्टेबन ओकॉन। इन्होंने क्या किया है, असल में ये फ्रांस कंट्री से हैं और अल्पाइन रिनॉल्ट ड्राइवर हैं, इस टीम को रिप्रेजेंट करते हैं। तो फ्रांस कंट्री हो गई, अल्पाइन रिनॉल्ट ड्राइवर हो गए, इनका नाम है एस्टेबन ओकॉन और इन्होंने Hungarian grand prix title, Hungarian grand prix 2021 का टाइटल अपने नाम किया। ये नाम याद रख लेना भाई। असल में जो फार्मूला वन रेस है उसमें डेफिनेटली हो सकता है, मतलब हो, हो सकता है डेफिनेटली डेफिनेटली जो मुझे लगता है, जो मेरा अनुमान है वो ये है कि रादर देन कि वो लुइस हैमिल्टन पूछे, मैक्स वर्स्टापेन पूछे, वो ऐसे इंडिविजुअल खिलाड़ियों के नाम जरूर पूछेगा जो कि बिल्कुल पहली बार जीते हैं। तो नाम याद रखना है एस्टेबन ओकॉन फ्रांस से और Alpine Renault Hungarian grand prix title इनके नाम रहा। एस जयशंकर साहब, असल में है क्या कि ईरान की तेहरान कैपिटल है और जो इब्राहिम राइसी हैं, इब्राहिम राइसी ये ईरान के प्रेसिडेंट इलेक्टेड है, मतलब कि चुने गए हैं, ओके, अब निर्वाचित हैं, ओके, और अब इनकी जो सेरेमनी है, मतलब अब ये ओथ लेंगे तो उस, उसके लिए यहां पर भारत की तरफ से कौन रिप्रेजेंट करेगा, external affair minister S Jaishankar साहब। तो external affair minister S Jaishankar साहब will attend the inauguration of inauguration of Iranian president elect Ebrahim Raisi in Tehran. Clear है भाई, क्लियर है? अच्छा एक बात बताओ, क्या मैं परेशान नहीं हुआ? हुआ ना मेरे भाई, और ऐसी चीजों की वजह से परेशान हुआ जिसमें कि मेरा पॉइंट जीरो वन परसेंट भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है, ठीक है। जिंदगी में ऐसी परिस्थितियां आएंगी जिसमें आपको यह एहसास होगा कि यार मेरी गलती नहीं है, फिर भी मेरी परिस्थितियां मेरे हिसाब से क्यों नहीं है। तो उस टाइम पर आप शायद इंस्टेंट बेसिस पे थोड़ा रिएक्ट भी कर दें, लेकिन खुद को काम करना, कर कोशिश करना चीज़ें बेहतर हो जाएं। आज आप जो चाहते थे आपको मिलेगा, कंटेंट सारा मिलेगा, करंट अफेयर के एमसीक्यू भी मिलेंगे, न्यूज़ भी मिलेंगे, बट हाँ उसको देने के लिए थोड़ा कहीं ना कहीं जद्दोजहद करनी मुझे पड़ रही है और पाने के लिए आपको करनी पड़ रही है। तो ज़िंदगी में ये सब जो उतार चढ़ाव है ये बड़ा कुछ आपको सिखाते हैं कि कितना आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर तरीके से डील कर सकते हैं। स्थितियाँ परिस्थितियाँ आपके हिसाब से नहीं होंगी, नहीं होंगी, नहीं है मेरे भाई। आप फिर भी देख लो भाई, बढ़िया चल रहा है, ठीक है, बढ़िया होगा। प्रियंका चोपड़ा, ओहो प्रियंका चोपड़ा, क्या बात है भैया, बहुत बढ़िया। इटालियन लग्जरी ब्रांड इसका नाम है BBL Gary, okay, BBL Gary, BBL Gary एक इटालियन लग्जरी ब्रांड है और इसकी ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर प्रियंका चोपड़ा को अपॉइंट किया गया। ये तो बी फिज की भी ब्रांड एम्बेसडर बनी है, वी फिज, ठीक है, बी फिज देखा, एपी फिज आता है, एपी फिज, और वैसे ही वी फिज एक ब्रांड आई है इसकी पार्ले एग्रो की, पार्ले की। तो प्रियंका चोपड़ा को लग, इटालियन लग्जरी ब्रांड बीबीएल गैरी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, ठीक है भाई।
क्लियर है? ठीक है, नेक्स्ट आगे रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने 50.3 लाख रुपीस की पेनल्टी किसके ऊपर लगा दी? जनलक्ष्मी कोऑपरेटिव bank के ऊपर। तो जो महाराष्ट्र के नासिक स्थित जनलक्ष्मी कोऑपरेटिव bank है, इसके ऊपर कितने की पेनल्टी लगाई? 50। असल में कुछ डायरेक्शन थे और ये जो रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने अलग-अलग अपने जो रूल बना रखे हैं उनको सभी bank को फॉलो करना पड़ता, नहीं फॉलो करोगे तो आपके ऊपर पेनल्टी इंपोज होगी। तो उसी कड़ी में यहाँ पर जनलक्ष्मी कोऑपरेटिव bank के ऊपर rbi ने 50.3 लाख फाइव, 50.35 लाख रुपीस की पेनल्टी इंपोज करी है। स्टेट bank ऑफ इंडिया ने एक बहुत बढ़िया फीचर लॉन्च किया है, देखिए क्या है, सी, सिम बाइंडिंग फीचर। तो ये sbi है, इसने एक सिम बाइंडिंग फीचर लॉन्च कर दिया in its digital banking platform YONO, you only need one और you only need one lite to protect customer from various fraud. असल में होगा क्या ना इसमें, सिम बाइंडिंग का मतलब ये है कि जो आपका मोबाइल नंबर, जो आपका मोबाइल नंबर bank में रजिस्टर्ड है, एटीएम से आपके अकाउंट से लिंक है, जो आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है या आपके अकाउंट से लिंक है, उस केस में क्या सीन है मेरे दोस्त कि ये जो योनो एप्लीकेशन है उसी नंबर से रन होगी, समझ रहे हो, और किसी नंबर से रन नहीं होगी। तो ये है सिम, सिम बाइंडिंग फीचर। अब एग्जामिनर पूछ लेगा कि किस bank ने सिम बाइंडिंग फीचर लॉन्च किया है, स्टेट bank ऑफ इंडिया ने। You only need one YONO की फुल फॉर्म बनेगी। SBI फर्स्ट ऑफ जुलाई 1955 को बना था, 1955 को। मुंबई महाराष्ट्र हेडक्वार्टर है और दिनेश कुमार खरा, दिनेश कुमार खरा इसके चेयरमैन है। क्लियर है भाई सभी के? नेक्स्ट, अब जरा देखिएगा, इंडियन bank ने कोलैबोरेशन किया है। अभी इंडियन bank ने कोलैबोरेशन किसके साथ किया है? आईआईटी बॉम्बे के साथ। आईआईटी बॉम्बे, ठीक है, आईआईटी बॉम्बे का एक इनिशिएटिव है, इसका नाम है SINE शाइन। तो एक society for innovation and entrepreneurship, society for innovation and entrepreneurship. तो इंडियन bank ने society for innovation and entrepreneurship जो कि इनिशिएटिव है आईआईटी बॉम्बे का, इसके साथ एक कोलैबोरेशन रहा इसके लिए, किस चीज के लिए? स्टार्टअप और एमएसएमई को क्रेडिट अवेलेबल कराने के लिए। तो स्टार्टअप और एमएसएमई को क्रेडिट अवेलेबल कराने के लिए यहां पर एक इनिशिएटिव लिया गया है और ये इनिशिएटिव किसका? आईआईटी बॉम्बे का है, आईआईटी बॉम्बे का, ठीक है। तो दोस्तों किस bank के साथ हुआ? इंडियन bank के साथ। इंडियन bank का हेडक्वार्टर कहां पर है? Indian bank, Indian overseas bank Chennai में हेडक्वार्टर है, चेन्नई में। नेक्स्ट देखना, eminent film critic Rashid Irani, much loved figure in cinema, has passed away. तो मशहूर फिल्म क्रिटिक राशिद ईरानी का निधन हो गया। तो Rashid Irani was film critic, eminent film critic and he has passed away recently. Okay, तो दोस्त अब आते हैं यहां पर MCQs पे, जो कि हम लोग रिवीजन वाले करते हैं। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने जो पाकिस्तान है उसको अपनी ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा है। एफएटीएफ का फॉर्मेशन कब हुआ था? FATF was formed in 1989। 1989 में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की स्थापना हुई थी। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 अनाउंस किए थे। किस स्टेट को यहाँ पर ओवरऑल अवार्ड दिया गया? मध्य प्रदेश दूसरे पे रहा था, तीसरे पे तमिलनाडु रहा, टॉप पर उत्तर प्रदेश रहा। स्मार्ट सिटी अवार्ड में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु। इसी मामले में अगर हम लोग देखें तो कौन सा शहर टॉप पर रहा था स्मार्ट सिटी अवार्ड में? तो दोस्त इंदौर और सूरत संयुक्त तौर पर रहे थे। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी, अच्छा, यूनियन टेरिटरी के मामले में किसने टॉप किया था? तो यूनियन टेरिटरी के मामले में स्मार्ट अवार्ड में चंडीगढ़ टॉप पर रहा था। Minister of state for finance and corporate affair, अब यहाँ वर्ड यूज करेंगे हम लोग फॉर्मर। क्यों फॉर्मर? क्योंकि अनुराग ठाकुर अब ये मंत्रालय नहीं देख रहे हैं। इन्होंने डेडलाइन दी थी पैन को आधार से लिंक करने की, वो है थर्टीथ सितंबर 2021। अब आधार इस जो डेट है 30 जून थी, इसको एक्सटेंड कर दिया गया मेरे भाई। आधार में कितने डिजिट होती हैं? तो आधार में टोटल मिलाकर डिजिट होती हैं 12, ओके, 12। Vigilance commissioner Suresh N Patel central vigilance commissioner के तौर पर काम करेंगे, यहाँ पर एक्ट करेंगे, मतलब कि एक तरीके से टेम्परेरी बनाए गए हैं विजिलेंस कमीशन में, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन में। Who was selected as the first chief vigilance commissioner of India? First chief vigilance commissioner कौन थे? Nittur Srinivas Rao. Nittur Srinivas Rao. V Raghunandan, V Raghunandan has been appointed secretary of TRAI. अभी हम लोगों ने पढ़ा था। ट्राई का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो telecom regulatory authority of India का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में, न्यू दिल्ली में। Apurva Chandra complete his tenure as the chair of governing body of International Labour Organization. He has handed over the responsibility of chair to Anna Jerdfelt. She is from which country? तो भाई ये स्वीडन से। तो स्वीडन की एना को इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन में जो गवर्निंग बॉडी है उसका अध्यक्ष चुना है। इससे पहले अपूर्व चंद्र भारत की थी। इंडियन होटल कंपनी, ठीक है, इंडियन होटल कंपनी जो टाटा ग्रुप है, इन्होंने इनको अभी इनकी जो ताज ब्रांड है, ठीक है, इनकी टोटल ताज ब्रांड की वैल्यूएशन रहा था 296 मिलियन रहा था, अराउंड 2200 करोड़ रुपए। इसके साथ इसको स्ट्रॉन्गेस्ट होटल ब्रांड का दर्जा दिया गया था बाय द ब्रांड फाइनेंस, ठीक है, जो कि UK based brand valuation consultancy. तो UK based brand valuation consultancy brand finance के द्वारा strongest hotel brand in world कौन सी बनी है? तो ये IHCL बनी, इंडियन होटल कंपनी जो टाटा ग्रुप है, टाटा ग्रुप का भी ये जो ताज ब्रांड है वो बनी इतने के वैल्यूएशन के साथ। सवाल यहां पर यह है कि which country से Premier Inn has been ranked second and Melia from Spain ranked third. तो ये दोस्त यूएसए का है, यूएसए का है प्रीमियर इन, ये पहल दूसरे नंबर पर रहा और मेलिया ये स्पेन का तीसरे नंबर पर रहा था स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड में।
Post graduate programme in enterprises management of the IIM Bangalore, इतना याद रख लो, IIM Bangalore has been ranked best in India, 39th globally in the latest edition of QS Executive MBA ranking. तो QS Executive MBA ranking में 39th नंबर पर रही थी globally IIM Bombay, IIM Bangalore, और ये भारत में टॉप पर रहा था। किस इंस्टीट्यूट ने टॉप किया? तो HEC Paris, HEC Paris ने टॉप किया था। रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने अभी रेस्ट्रिक्शन जो पीएमसी bank पर है इनको कब तक एक्सटेंड कर दिया है? थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021, इक्कीस, इकतीस दिसंबर 2021। इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च ने इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट को 9.6% फोरकास्ट किया है 2021-22 के लिए। India rating and research 100% owned subsidiary है निम्न में से किसकी? <coughs> तो ये फिच ग्रुप की, ठीक है, फिच ग्रुप की। National council for applied and economic research ने कहा है कि इंडियन इकोनॉमी इतने प्रतिशत से ग्रो करेगा फाइनेंशियल ईयर में, ठीक है। सवाल उठता है कि एनसीएईआर का मुख्यालय कहां पर है? नई दिल्ली में। रविशंकर प्रसाद जो कि former union law and justice minister थे, इलेक्ट्रॉनिक्स इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्टर थे, उन्होंने इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल का ई फाइलिंग पोर्टल लॉन्च किया। सवाल यह है कि इसका नाम क्या है? I T A T E द्वार, I T A T E द्वार, ठीक है, I T A T E द्वार। Minister of state for education Sanjay Dhotre, यहां पर भी वर्ड लगाइएगा फॉर्मर। इन्होंने एक rapid antigen test kit launch की थी कोविड नाइनटीन के लिए, developed by I T Bombay. He is from which constituency? तो अभी भाई सांसद तो है ही, अकोला महाराष्ट्र से सांसद थे, former minister of state for education Sanjay Dhotre, Sanjay Dhotre, clear है? क्लियर भाई? नेक्स्ट आगे, डीआरडीओ ने भी सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया था स्वदेशी निर्मित पिनाका रॉकेट का एक्सटेंडेड वर्जन उड़ीसा से। सवाल यह है कि इसका टोटल कितना डिस्टेंस, टारगेट डिस्टेंस कितना है? तो दोस्त 45 किलोमीटर, ओके। और डीआरडीओ ने अभी one double two M M calibre rocket का भी परीक्षण किया था, इसका कितना है दोस्त? 40 किलोमीटर, इसका टारगेट है 40 kilometre. Who has been appointed brand ambassador of OnePlus? ये है Jasprit Bumrah, okay. Apple Daily, Apple Daily अभी न्यूज में रहा था, ये क्या है? It was newspaper, Hong Kong newspaper, Apple Daily. Day of seafarer 2021 कब ऑब्जर्व किया गया? तो ये दोस्त 25 जून को day of seafarer observe किया गया। ब्रिटिश अमेरिकन सॉफ्टवेयर पायनियर का नाम क्या है? क्रिएटर ऑफ मैकफी एंटीवायरस, जिनका निधन हो गया, तो भाई ये है जॉन डेविड मैकफी, ओके। उस यूनियन टेरिटरी और स्टेट का नाम क्या है जिसने कि एक पोर्टल लॉन्च किया जिसके माध्यम से कोविड नाइनटीन victim will apply for मुख्यमंत्री कोविड नाइनटीन परिवार आर्थिक सहायता योजना। सिंपल शब्दों में ये योजना किसकी है? मुख्यमंत्री कोविड नाइनटीन पारिवारिक आर्थिक सहायता योजना, तो ये दिल्ली की है, दिल्ली की। इंडिया थर्टी फर्स्ट प्लेस पे रहा था out of 46 country according to the Reuters Institute digital news report 2021 के अनुसार कि लेवल ऑफ ट्रस्ट के मामले में न्यूज में भारत 31वें नंबर पे है। Finland highest level of overall trust है, जबकि lowest level of overall trust की बात करते हैं तो इसमें कौन रहा है यहाँ पर? तो it was guys US, US, okay.
रिलायंस इंडस्ट्री ने अनाउंस किया है Jio phone next smartphone jointly developed by with which of the following. तो ये दोस्त गूगल के साथ मिलकर रिलायंस इंडस्ट्रीज ने जियो फोन नेक्स्ट लॉन्च किया। With which National Skill Development Corporation has launched Digital Skill Champion Program that aims to train India's youth on digital skill in order to make them employment ready. तो व्हाट्सएप के साथ मिलकर ये एनएसडीसी ने प्रोग्राम लॉन्च किया, व्हाट्सएप एनएसडीसी। दिल्ली गवर्नमेंट ने, दिल्ली गवर्नमेंट ने अभी किन को अपॉइंट किया है? फॉर्मर ओके कर्णम मल्लेश्वरी को अपॉइंट किया, first vice chancellor of Delhi sports university. She is from which state? She is from Andhra Pradesh. Okay, Andhra Pradesh. S and P global rating ने इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट 9.5% बताई है। ओके, ये किस, ये किस देश की क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है? तो ये अमेरिका स्थित है। ओके, अमेरिका स्थित। किस bank के साथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 32 मिलियन का Mizoram health system strengthening project के लिए लोन एग्रीमेंट साइन किया है? तो ये रहा था वर्ल्ड bank के साथ, विश्व bank के साथ। ओके, विश्व bank के साथ। At 56.075% credit to GDP ratio, total outstanding bank credit रहा था 1.52 trillion in, trillion in the country in 2020। ये BIS bank for international settlement का डेटा उसके अनुसार। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बेसल, स्विट्जरलैंड। बीआईएस का मुख्यालय बेसल, स्विट्जरलैंड है। आशा करता हूँ मेरे दोस्त इतनी तकनीकी खराबी के बावजूद भी हम लोगों ने सेशन अपना कंप्लीट किया है। ओके, ठीक है। और बाकी बच्चे जो भी अभी एग्ज़ाम के लिए जा रहे हैं, किसी भी एग्ज़ाम के लिए जा रहे हैं, उनसे मेरी गुजारिश रहेगी कि अपनी प्लानिंग बेहतर करिए। ठीक है, रिजल्ट आना सेकेंडरी है, पहले प्लानिंग बेहतर होनी चाहिए। और प्लानिंग अगर बेहतर होती है, प्लानिंग बेहतर होती है और अगर हमें रिजल्ट नहीं मिलता फिर भी हमें काफ़ी हद तक रिजल्ट मिल चुका होता है मेरे भाई। इसका अनुभव हमें तब होता है जब हम दूसरी बार ट्राई कर रहे होते हैं, क्योंकि जब कभी भी आप शुरुआत करते हैं तो शायद आप दूर तक का जो अपना गोल देखकर घबरा भी जाते हैं, लेकिन जब आप उस डगर पर निकल जाते हैं तो धीरे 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 आपके समझ में आने लगता है कि काफ़ी चीज़ें आप जान चुके हैं। ओके, तो इस इन छोटी छोटी चीज़ों को ध्यान रखिए। बाकी कोई भी बच्चा किसी भी बैच में एनरोल कराना चाहता है, ये वाई वन सिक्स एट कोड है, bank Mahapack, test series, video courses, live class, सब कुछ bank महापैक में है। जो RRB के लिए जा रहे हैं उनके लिए टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। आपको सिंपल एक काम करना है, Adda247 एप्लीकेशन पे जाना है या फिर Adda247 डॉट कॉम पे जाना है। कहीं पर भी जाइए बाय करने के लिए, कहीं से भी क्लास दे सकते हैं। और बाय करने के दौरान कोड लगाइएगा आप वाई वन सिक्स एट, और वाई वन सिक्स एट लगाते ही आपको 78% डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, 78% डिस्काउंट मिल जाएगा। ये मेरे current affairs का बैच है, RRB के लिए भी आपका काम आने वाला है, sbi के लिए आज 7 से 9 में इसकी क्लास होने वाली है। ये वॉरियर है, फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए बैच है। बाकी वॉरियर एक स्टार्ट हो चुका है, sbi क्लर्क मेंस में दोनों current affairs के बैच मिलेंगे और स्टैटिक का भी, फाइनेंशियल अवेयरनेस का भी। तो इस बैच में एनरोल करा दीजिए sbi क्लर्क मेंस वाले में, तो इसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा। प्लस क्लब वॉरियर रेट है ये, और bank महापैक ये तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है। ओके, वाई वन सिक्स एट कोड लगाइएगा। आज मुलाकात करते हैं दोस्त 12 बजे के सेशन में भी। ओके, राधे राधे दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा।